शहर के टेल्को थाना क्षेत्र के मनीफिट में खाद्य आपूर्ति विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है। जिला प्रशासन की टीम ने टेल्को के मनीफिट में छापेमारी कर सरकारी अनाज की कालाबाजारी का खुलासा किया है। सरकारी अनाज की कालाबाजारी करने के आरोप में स्थानीय पुलिस ने चौवन क्विंटल अनाज बरामद किया है। बता दें कि गुप्त सूचना के आधार पर दंडाधिकारी सविता टोपनो के नेतृत्व में पुलिस की टीम ने वहां दबिश दी। इस मामले में एक पीडीएस दुकानदार विनोद कुमार रजक और वाहन के चालक को गिरफ्तार किया गया है, जबकि बोरा सिलने में उपयोग आने वाली एक मशीन और एक वाहन को भी जब्त किया गया है। वहीं पूछताछ में गिरफ्त में लिए गए विनोद रजक के परिजनों ने कहा कि वो काफी समय से बीमार चल रहे थे।
वो तो हॉस्पिटलाइज थे। तो फिर वो दूसरे डीलर का है उस पर थोपा जा रहा है बात को।
जबरन उठा के ले गया।
हाँ हाँ जबरन उठा कर ले गया।
बोलिए। अच्छा, ये सारा सर्टिफिकेट है सब कुछ।
हाँ है स्टील सिटी का उनके पास ये है मेडिकल।
क्या तबीयत खराब था क्या बीमारी थी?
वो वीकनेस शुगर बढ़ा हुआ है चलने फिरने में भी तो उसको प्रॉब्लम है। पूरा शुगर बढ़ा हुआ था ब्लड प्रेशर हाई था।
क्या नाम हुआ आपके भाई का?
विनोद रजक राकेश कुमार।
आपका नाम क्या हुआ?
वहीं दंडाधिकारी सविता टोपनो ने कहा कि कालाबाजारी की सूचना मिलने पर स्थानीय मार्केटिंग ऑफिसर के साथ दो दुकानों में छापेमारी की गई है। मौके से भारी मात्रा में सरकारी अनाज बरामद हुआ है।
टेल्को थाना क्षेत्र से पता चला कि यहाँ पर कालाबाजारी हो रही है और एमओ संबंधित एमओ के साथ हम यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर हमने जब यहाँ पे छापामारी किया तो देखा यहाँ पे चावल टोटल 54 क्विंटल्स चावल हमें मिले हैं। यहाँ पे एक सीविंग मशीन और कुछ खाली बोरियाँ और वेइंग इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन भी मिली है।
किनका गोदाम है ये?
ये राजकुमार, राजू कुमार साव का है।
अब क्या कार्रवाई अतिरिक्त की जाएगी आपके द्वारा?
अभी जितना हमें मिला है ये सब कन्फिस्केट किया जाएगा और उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाएगी।
बहरहाल जब्त किए सभी अनाज को सील कर उचित कार्रवाई की जा रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Jamshedpur से इंद्रजीत की रिपोर्ट।